How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap.
Hello guys, welcome to our channel rivetingcommerceclasses। मैं ROUSHAN NAYAK, founder and director of rivetingcommerceclasses और आपका अकाउंट फैकल्टी। तो सबसे पहले उन बच्चों को बहुत बहुत बधाई जो अभी तुरंत एग्जाम पास किए हैं टेंथ का। तो एकदम सही समय है अभी आपको करियर डिसाइड करने का, अभी ही समय है आपको करियर डिसाइड करने का। और ये video देख रहे हैं, इसका सीधा सीधा मतलब है कि या तो आप commerce ले चुके हैं या तो commerce लेने का सोच रहे हैं। तो मैं इस video के हेल्प से आपको सबसे पहले तो यही बताऊंगा कि commerce क्या है और commerce के बेनिफिट्स क्या हैं और commerce जो लिए हैं उन बच्चों को कैसे पढ़ाई करना चाहिए और कौन-कौन टाइप के बच्चे हैं जिनके लिए commerce एकदम बेनिफिशियल सब्जेक्ट है। तो बच्चों इस video में हम लोग सबसे पहले समझेंगे commerce को और उससे रिलेटेड उसके Business को, क्योंकि Business का ही पूरा मतलब है commerce। Business का लेन देन, Business का जो भी ट्रांजैक्शन है, इकोनॉमिक इवेंट है, वो सब कुछ अगर हम लोग रिटर्न में पढ़ते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, commerce बोलते हैं। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, commerce, commerce का मतलब होता है the business of buying and selling things और सर्विसेज। मतलब क्या हुआ, जो भी हम लोग बाइंग एंड सेलिंग करते हैं, कोई भी चीज को खरीदते हैं या कोई भी चीज को जो बेचते हैं, उसका जो Business है उसी Business को क्या बोलते हैं, commerce बोलते हैं। समझे? या वो बाइंग और सेलिंग या तो हम लोग थिंग्स का करें या तो सर्विसेज का करें, ठीक है। अब देखिए दूसरा लिखा हुआ है commerce का एक पार्ट है ट्रेड और दूसरा पार्ट है एड टू ट्रेड्स। तो देखिए commerce का सीधा सीधा मतलब है commerce में इन्वॉल्व होता है आपको ट्रेड और एड्स टू ट्रेड। ट्रेड का तो मतलब आप लोग जानते ही हैं, यही बाइंग एंड सेलिंग को ट्रेड्स बोलते हैं, ठीक है। और aids to trade, aids to trade का मतलब हो गया कि कौन-कौन सा चीज है जो ट्रेड को हेल्प करता है आगे बढ़ने में, ग्रो करने में। तो उसमें कौन-कौन सी आता है, देखिए जैसे आ जाता है एक ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, दूसरा आ जाता है मैन्युफैक्चरिंग, और तीसरा आ जाता है आपको सर्विसेज, और भी बहुत कुछ, टैक्सेशन हो गया, ये सब कुछ किसमें आता है, एड्स टू ट्रेड में आ जाता है, जो कि ट्रेड को क्या करता है, हेल्प करने में, मतलब आगे बढ़ने में हेल्प करता है, समझे। तो देखिए इस पूरे हम लोग को commerce में हम लोग को क्या पढ़ना है, Business और उसके साथ बाइंग सेलिंग, कैसे कैसे हम लोग गुड्स को खरीदते हैं, कैसे बेचते हैं, क्या तरीका लगाएंगे जो कि ज्यादा गुड्स बिकेगा, कैसे ज्यादा प्रॉफिट होगा, कैसे टैक्सेशन निकालेंगे, सब कुछ हम लोग क्या करते हैं इस commerce में पढ़ते हैं। तो बच्चों आप लोग सोच रहे होंगे कि commerce एक नया सब्जेक्ट आ गया, एक नया टॉपिक आ गया, पूरा नया टर्म ही आ गया, आज तक टेंथ में हम लोग इसको पढ़े ही नहीं है। तो यकीन मानिए commerce उतना ही टफ है जितना कि गर्लफ्रेंड बनाना, समझे? अब गर्लफ्रेंड बनाना में क्या है, अब गर्लफ्रेंड बनाने में होता है एक इंटरेस्ट, कि आपको इंटरेस्ट चाहिए अंदर से। गर्लफ्रेंड तभी बनेगी जब आपका अंतरात्मा बोलेगा नहीं यार बना ले, तभी आप बना पाइएगा। तो जब आप बनाइएगा तो आप अंदर से आपको क्या होगा, इंटरेस्ट आएगा। तो commerce पढ़ने से पहले सबसे पहले आपको इंटरेस्ट लाना होगा, सबसे पहले इंटरेस्ट लाना होगा। किस चीज का इंटरेस्ट? यहां देखिए Business का इंटरेस्ट, जो कि जनरली हर को होता है, बचपन से ही Business होता है। अगर आप पैदा लिए और अपने विवेक बुद्धि पे आ गए तो विवेक बुद्धि पे आने के बाद ही आप Business स्टार्ट कर देते हैं। आप पूछिएगा कैसे, तो आप घर से सामान बाहर निकले सामान लेने, तो वहां पे भी Business है। मतलब क्या है कि आप बचपन से ही commerce पढ़ते आ रहे हैं, बस क्या बात है कि हम लोग उसमें सिर्फ प्रैक्टिकल करते आ रहे हैं, पढ़ते तो नहीं आ रहे हैं। तो अब हम लोग क्या करना है, उस प्रैक्टिकल जो नॉलेज हम लोग किए हुए हैं उसको सिर्फ यहाँ पे थ्योरी में इंप्लाई कर देना है। और देखिए गर्लफ्रेंड बनाना भले ही हार्ड है, लेकिन उसका एक एल्गोरिदम है, उस एल्गोरिदम को अगर आप पकड़ लिए तो एक क्या आप दस-दस गर्लफ्रेंड बना लीजिएगा। तो बस सेम वही चीज़ है, यहाँ भी Business commerce का एक एल्गोरिदम है, उस एल्गोरिदम को अगर आप पकड़ लिए तो आपको बहुत ईजी है। और एल्गोरिदम पता है क्या है? कॉमन सेंस। बस सिंपल है, सी से commerce और सी से कॉमन सेंस। अगर आपके पास एक अच्छा कॉमन सेंस है, अगर आप हर बातों में बहुत बढ़िया कॉमन सेंस लगाते हैं, तो इसका मतलब है कि commerce आपके लिए परफेक्ट है। चाहे आप पहले खराब स्टूडेंट थे या फिर अच्छे स्टूडेंट थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बस डिपेंड क्या चीज करता है कि आप कॉमन कितना दिमाग लगाते हैं, कितना ज्यादा हर चीज में आप दिमाग का यूज करते हैं। ज्यादा अगर यूज कीजिएगा तो ज्यादा टॉपर बनिएगा commerce में, अच्छा से अच्छा आपको मार्क्स आएगा, समझे? तो बस सिंपल सी बात है, commerce लेना है तो सबसे पहले इंटरेस्ट लाइए, एकदम इंटरेस्ट को ला, लाना होगा आपको। इंटरेस्ट लाइएगा, इंटरेस्ट ला के पढ़िएगा, मजा आ जाएगा। तो बच्चों अगर आप commerce लीजिएगा तो आपको इंटरेस्ट लगाना होगा, अगर आप इंटरेस्ट नहीं लगाएं commerce में तो आपका फिर commerce पूरा सब्जेक्ट गड़बड़ा जाएगा और बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाएगा आपके लिए। तो इसीलिए एकदम कूल माइंड होके इंटरेस्ट ला के, जैसे कि गर्लफ्रेंड बनाने के लिए क्या होता है, एकदम पूरा पैशनेटेड होते हैं ना, पूरा एकदम अंदर से मन होता है ना कि हाँ यार चलो, पूरा इंटरेस्ट के साथ काम करते हैं उसके लिए, पूरा इंटरेस्ट के साथ सुबह सुबह बाइक लेके निकलते हैं। तो वैसे ही एकदम वैसे ही क्या करना होगा, यहाँ पे पैशनेटेड होके पढ़ना पड़ेगा। और जैसा कि rivetingcommerceclasses का मानना है, commerce is just not only a subject, it is a passion.
Commerce क्या है? सब्जेक्ट ही नहीं है, वो एक पैशन है। And riveting is the best way to achieve your passion. तो हम लोग का नाम भी है rivetingcommerceclasses, और रिविटिंग एक अच्छा तरीका भी है किसी भी पैशनेटेड चीज को हासिल करने के लिए। तो एकदम Commerce के लिए हम लोग को क्या हो जाना, पूरा पैशनेटेड हो जाना है, पूरे तरीके से एकदम छा जाना है गुरु, समझे। और देखिए अब हम लोग आपसे बात करेंगे कि Commerce में हम लोग को पढ़ना क्या क्या है। तो Commerce में जनरली चार सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है, चार सब्जेक्ट होते हैं। देखिए क्या क्या होते हैं, अकाउंट, ठीक है, Business स्टडीज और इकोनॉमिक्स और ईपीएस। ईपीएस मतलब एंटरप्रेन्योरशिप। लेकिन आप लोग को यही इसी दो में से कोई एक सेलेक्ट करना पड़ेगा। अकाउंट कंपलसरी है, Business स्टडीज कंपलसरी है, और इस दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करना होगा। अगर आप सीबीएसई लेते हैं तो जनरली आपको इकोनॉमिक्स लेना होगा। अगर आप बिहार बोर्ड में आते हैं तो आप ईपीएस, इकोनॉमिक्स कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपके बोर्ड के ऊपर कि आपका बोर्ड किस सब्जेक्ट को फॉलो कर रहा है। तो अकाउंट में हम लोग पढ़ेंगे कि Business को हैंडल कैसे करते हैं, Business को क्या मेथड है Business को राइट डाउन करने का। अकाउंट को बोला जाता है लैंग्वेज ऑफ द Business. जैसे कि हम लोग बात करने के लिए हिंदी या इंग्लिश का यूज करते हैं ना, ठीक वैसे ही Business को समझने के लिए हमको अकाउंट का, अकाउंट को फॉलो करना होगा, समझे। एकदम अकाउंट को क्या बोलते हैं, लैंग्वेज ऑफ द Business, याद रखिएगा। ये समझिए तो जैसे कि मैथ बनाने के लिए हम लोग को वन टू सीखना पड़ता है, ठीक वैसे ही Business को पढ़ने के लिए हम लोग को अकाउंट पढ़ना पड़ेगा, समझे। और देखिए Business स्टडीज, Business स्टडीज में क्या होता है कि इसमें हम लोग Business को कैसे आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, उसका प्लानिंग क्या होता है, उसका तरीका क्या क्या है, उसमें कैसे कैसे हम ग्रोथ करेंगे, मतलब डायरेक्टिंग कैसे कैसे करेंगे उसमें, वो सब हम लोग इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। और देखिए इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स जो सब्जेक्ट है इसमें हम लोग मार्केट के बारे में जानेंगे कि आखिर Business जो है सो वो किस किस टाइप के मार्केट में होता है, किस किस टाइप के मार्केट में कैसे कैसे इंप्लीमेंट होता है, वो सब हम लोग इसमें पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स में। और रहा ईपीएस, ईपीएस का मतलब होता है एंटरप्रेन्योरशिप। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है कि risk bearing person, risk bearing person को हम लोग एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। जो आदमी रिस्क लेता है, जो जितना ज्यादा रिस्क लेता है उसको एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। जैसे कि आप Business मान लीजिए आप कर रहे हैं, तो Business में क्या है, रिस्क ही लेना है, पैसा लगाओ और पैसा कमाओ, हाई रिस्क हाई प्रॉफिट।
लो रिस्क लो प्रॉफिट, समझे? तो सेम वही चीज है, जो पर्सन रिस्क लगाता है उसी को हम लोग बोलते हैं क्या, एंटरप्रेन्योर। और उसी पर्सन के बारे में पढ़ना कि वो कैसे दिमाग लगा के रिस्क लगाता है, किस रिस्क पे कैसे लगाना है पैसा, वो सब हम लोग किस में पढ़ेंगे, एंटरप्रेन्योरशिप में पढ़ेंगे। तो गाइज आपको यही चार चैप्टर पढ़ना होगा Commerce में, ठीक है। चार चैप्टर में ये दो कंपलसरी, दोनों में से कोई एक कंपलसरी है, ठीक है। आपको तीन टोटल पढ़ना होगा और आप एक्स्ट्रा में जो सब्जेक्ट चाहे वो सब्जेक्ट रख सकते हैं। तो बच्चों अभी तक अगर आप लोग ने video को लाइक नहीं किया तो जल्दी लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, फटाफट फटाफट शेयर। आपके दोस्त लोग को भी जानना जरूरी है कि आखिर Commerce में क्या-क्या पढ़ाई होता है, Commerce में क्या-क्या होता है और Commerce को हम लोग किस तरीके से पढ़ सकते हैं। जल्दी से शेयर कीजिए फटाफट। और इससे रिलेटेड सारे टॉपिक्स का video अगर रिविटिंग वे में आप देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को rivetingcommerceclasses, और सब्सक्राइब करते के साथ ही घंटा बजाना ना भूलें।